अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Dahi bhaly बनाने की रेसिपी, जिसे आप बआसानी घर पर मैक्सिमम 15 से 20 मिनट में तैयार कर सकते हैं। रेसिपी जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलें जी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप हरी मिर्चें और हरा धनिया ले लें और उनको बारीक पीस लें। Dahi bhaly बनाने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो तमाम चीज़ें आपको वीडियो में लिखी हुई मिल जाएंगी। आप इजीली वहाँ से देख सकते हैं और फॉलो कर सकते हैं। ये हमने हरी मिर्ची और हरे धनिया को बारीक पीस लिया है। अब प्याज लें और उनको बारीक काट लें। बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही लजीज मज़ेदार, आप बआसानी से घर पे तैयार कर सकते हैं सफाई का ख्याल रखते हुए। अब हरी मिर्च और टमाटर इनको बारीक काट लें। इंशाअल्लाह ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। इसे अपने घर पे ट्राई करें और हमसे ज़रूर शेयर करें। कोई और चीज़ आप जानना चाहते हैं, रेसिपी जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अपने रिव्यूज़ हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। बेहतरीन खुशबू के लिए आप इसमें पुदीना ऐड कर सकते हैं। पुदीना लें, उसको बारीक काट लें। बहुत ही आसान रेसिपी है, आप बहुत कम वक्त में मज़ेदार तैयार कर सकते हैं, पेश कर सकते हैं मेहमानों के सामने। अब जैसे कि रमज़ान आने वाला है, आप ये रमज़ान में इफ्तार के वक्त इजीली तैयार कर सकते हैं। हमने पहले से ही आलू को उबाल लिया है। अब आप इन आलू को बारीक काट लें, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ख्याल रखें कि आलू को ज़्यादा बारीक ना काटें क्योंकि ये दही में मिक्स करते हुए टूट सकते हैं। सफ़ेद चनों को उबाल लें। ये हमने पहले से उबाल के रखा हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो में। आप लोग अपनी मर्ज़ी से इनकी तादाद ऐड कर सकते हैं। आप ज़्यादा Dahi bhaly बनाना चाहते हैं तो चीज़ें ज़्यादा मिकदार में ऐड कर दें, कम बनाना चाहते हैं तो कम ऐड कर दें, ये आप पे डिपेंड करता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये घर पे बनाई हुई दही है, घर पे ही जमाई है। अगर आप दही जमाने का तरीका नहीं जानते तो मैं ऑलरेडी दही जमाने की रेसिपी अपने चैनल पे शेयर कर चुकी हूँ। आपके लिए आसानी के लिए मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चाहें तो वहाँ से वीडियोस देख सकते हैं। दही को अच्छी तरह फेंट लें, इसे मिक्स कर लें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तमाम इंग्रेडिएंट्स आपको वीडियो में दिखा दिए गए हैं, मैं तरीका बता चुकी हूँ।
मज़ीद आप लोगों ने इसमें हस्ब ज़रूरत नमक, ज़ीरा और अजवाइन ऐड करनी है। इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, इसे ज़रूर ट्राई करें। हमसे अपने रिव्यू ज़रूर शेयर करें। आप बता सकते हैं आप और किस चीज़ की रेसिपी जानना चाहते हैं, कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। Dahi bhaly बनाने के लिए जो तमाम इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो आप ऑलरेडी वीडियोज़ में देख चुके हैं। चलिए जी अब हम इनको मिक्स करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले दही को किसी बड़े बर्तन में डाल लें। अब बारी बारी तमाम इंग्रेडिएंट्स आप दही में ऐड कर लें। आप वीडियो पे बआसानी देख सकते हैं। बहुत ही आसान और मज़ेदार रेसिपी आप मैक्सिमम 15 से 20 मिनट में ट्राई कर सकते हैं। इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें और प्लीज़ हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। हरी मिर्चों की चटनी आप लोग हस्ब ज़रूरत इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप लोग कम मिर्चें खाते हैं तो आप कम डाल सकते हैं। अगर आपको स्पाइसी Dahi bhaly पसंद है तो आप ज़्यादा मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। अब आप लोग इसमें हस्ब ज़रूरत नमक, ज़ीरा और अजवाइन ऐड कर लें। तमाम चीज़ों को जेंटली मिक्स करें। लीजिए मज़ेदार Dahi bhaly तैयार हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को Like और शेयर ज़रूर करें।